ये वायरस एक पहले भी कभी देखा गया है जो अभी ये छोटी हाइट के पौधे धान के दिखाई दे रहे हैं, खासकर ये परमल वैरायटीज़ में है, बासमती में तो नहीं है।
fiji virus समूह का, और यह विषाणु पहली बार चाइना में सन दो हज़ार एक में पाया गया। इस वायरस पहली बार जो है यहाँ पर देखा गया है और इसका प्रकोप उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और पंजाब बहुत ही सतर्क रहें
आने वाले सीजन में इसका क्या रिलेशन रहेगा, कैसे इसको मैनेज किया जाएगा?
नहीं थी।
जी
और यह वायरस जो है बीज जनित वायरस नहीं है।
नहीं है। किसान भाइयों नमस्कार, मैं प्रगट सिंह Crops Information से चैनल चला रहा हूं और फार्मर के रिगार्डिंग, फसलों के रिगार्डिंग, क्रॉप्स में डिफरेंट डिफरेंट क्रॉप्स के अलग अलग तरीके से क्रॉप प्रैक्टिस के बारे में बातचीत करते रहते हैं। लेकिन धान में बड़ी समस्या पैदा हो गई है। हमारे देश में सबसे ज़्यादा जो फूड हमारी पब्लिक लेती है वो धान से चावल है, और उसके प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है कि ऐसा वायरस एक एक्टिवेट हुआ है जो दिखाई दिया है काफ़ी अर्ली ट्रांसप्लांटिंग में, पंजाब में, हरियाणा में, उत्तराखंड में ये दिखाई दिया है। और बड़े लेवल पे फार्मर भी इसके ऊपर पहले जो नॉर्मल हमारे पेस्टिसाइड चल रहे थे उसको डाल के देख के काफ़ी उनको प्रॉब्लम्स हुई, रिजल्ट कोई मिले नहीं है कोई ज़्यादा। लेकिन आज हम पूसा दिल्ली में बैठे हुए हैं और डॉक्टर ए के सिंह हमारे साथ हैं। इस वायरस के बारे में हम पूरी चर्चा करेंगे, ये कैसे हुआ, इसका क्या सोल्यूशन है, आप कोई भी रॉन्ग ट्रीटमेंट ना करें, घबराने की ज़रूरत है या नहीं। अभी रनिंग क्रॉप है जो बीस पचास दिन में कटने वाली है, इसमें क्या दिक्कतें और आ सकती है। सर नमस्कार। सर सर पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमारे लिए दस मिनट निकाले।
नमस्कार। नहीं, हमारे लिए सौभाग्य की और खुशी की बात है कि आपके माध्यम से हम किसानों तक अपनी बात पहुंचा पाएंगे।
जी सर, ये वायरस एक पहले भी कभी देखा गया है जो अभी ये छोटी हाइट के पौधे धान के दिखाई दे रहे हैं, खासकर ये परमल वैरायटीज़ में है, बासमती में तो नहीं है।
आ, ऐसा है कि यह विषाणु एक जो है fiji virus समूह का विषाणु है।
जी।
इस समूह के विषाणु पहली बार फिजी में पाए गए थे और उसके बाद इस समूह को fiji virus समूह का नाम देते हैं।
जी।
लेकिन ये विशेष वायरस जो जिसकी वजह से धान के पौधे छोटे हो गए हैं और पिछले करीब डेढ़ महीने से हम लोग लगातार किसानों के खेत पर जा रहे हैं, उनका दौरा कर रहे हैं, वहाँ से पौधों का सैंपल लेकर के हम अपने लैब में आए और हमारे जो वैज्ञानिक विषाणु के ऊपर काम कर रहे हैं उन्होंने उसका पूरी तरह से विश्लेषण किया है अलग अलग तरीके से, और सारे विश्लेषण के बाद ये पता चला है कि यह विषाणु जो है इसको हम Southern rice black streaked dwarf virus के नाम से जानते हैं। ये विशेष स्ट्रेन है fiji virus समूह का और यह विषाणु पहली बार चाइना में सन दो हज़ार एक में पाया गया था।
जी जी।
भारत की अगर बात करें तो धान में बौनेपन होने की शिकायत विषाणुओं के द्वारा आ, कभी कभी इसके बारे में चर्चा हुई है, दक्षिण भारतीय राज्यों में पाया गया है, लेकिन इस विशेष वायरस के कारण नहीं था। यह विशेष वायरस पहली बार जो है यहाँ पर देखा गया है और इसका प्रकोप उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और पंजाब। किस्मों की अगर बात करें तो उसमें पी आर एक सौ छब्बीस, पी आर एक सौ इक्कीस, पी आर एक सौ चौदह, इन किस्मों में काफ़ी मात्रा में इसका प्रकोप हुआ है। और इसके साथ साथ बासमती किस्में जो हैं उसमें पंद्रह सौ नौ, सोलह सौ बानवे, ये तो जल्दी पके तैयार हो जाने वाली किस्में, इनकी कटाई भी अब हो चुकी है। उतना नुकसान कोई ऐसा किसानों ने बताया नहीं। पैदावार किसानों की पच्चीस से लेकर के अट्ठाईस क्विंटल प्रति एकड़ की आ रही है, जो फसल कट करके मंडी में बिक चुकी है पैंतीस सौ छत्तीस सौ के ऊपर।
जी जी।
आ, लेकिन आ, इन किस्मों में भी दो से लेकर के पाँच परसेंट दस परसेंट के आसपास प्रकोप पाया गया था।
मिला है। जी।
तो अब सवाल ये उठता है कि हम क्या करें इस स्थिति में, और ख़ासकर जो हमारी देर से पकने वाली किस्में हैं जिनमें अभी जो है उनका बढ़ाव हो रहा है, खासकर जैसे पूसा चौवालीस की समूह की किस्में हैं या बासमती में जो चौदह सौ एक है या लेट वाली किस्में हैं, तो यह विषाणु जो है जो रोगग्रसित पौधे हैं उनसे स्वस्थ पौधों में भूरे रंग का फुदका जो होता है, ब्राउन प्लांट हापर, उसमें भी एक विशेष प्रजाति होती है जिसको हम व्हाइट बैक प्लांट हापर यानी डब्ल्यू बी पी एच के नाम से जानते हैं।
जी।
तो यह डब्ल्यू बी पी एच जो है वो भूरे रंग का फुदका होता है, उसके पीठ पर सफ़ेद धब्बे होते हैं। डब्ल्यू बी पी एच ही इसके संक्रमण का मूल कारण है। इसी की वजह से जब ये बीमार पौधे में बैठ करके उनके तनों से रस चूसता है तो उसके साथ विषाणु जो डब्ल्यू बी पी एच है उसके माउथ पार्ट्स में आ जाते हैं, उसके मुंह में आ जाते हैं और फिर वो जाकर के स्वस्थ पौधों का जब रस चूसता है तो उनको भी संक्रमित करता है।
जी।
तो इस प्रकार से अगर विषाणु को फैलने से हमें रोकना है प्रभावी तरीके से, तो किसान भाइयों से हमारा अनुरोध है कि वो इस बात को लेकर के बहुत ही सतर्क रहें कि जब ही उनको डब्ल्यू बी पी एच का प्रकोप कहीं भी दिखता है, कैसे पता करेंगे? आप खेत में घूमिए, अंदर जाइए खेत में, सिर्फ मेड़ से ही नहीं, और डंडा मार करके नीचे देखिए हापर आ गया है नहीं आ गया, जिसको हम तेला चेपा जानते हैं, सभी किसान भाई बहुत अच्छी तरह से इससे परिचित हैं।
जी।
और आपके खेत में ट्यूबवेल है, ट्यूबवेल के ऊपर लाइट लगी हुई है, उसके ऊपर भी कीड़े, छोटे छोटे कीड़े बहुत भारी संख्या में उड़ना शुरू करते हैं। जब ही आपको प्रकोप दिखता है तो आप तुरंत जो है कीट नियंत्रक जो दवाएं हैं, जिसमें खासकर कुछ जैसे चेस है, पेक्सालोन है, इस तरह की दवाएं हैं जो कि डब्ल्यू बी पी एच को बहुत प्रभावी ढंग से कंट्रोल करती हैं, उसका स्प्रे कर दीजिए।
जी। जी।
तो जब डब्ल्यू बी पी एच नियंत्रित हो जाएगा तो विषाणु फैलेगा नहीं।
जी। नॉर्मली सर डेफिशिएंसी आती है क्रॉप में जब ट्रांसप्लांट कराते हैं, जब टेम्परेचर स्ट्रेस हो जाता है, जिंक की डेफिशिएंसी आती है, आयरन की डेफिशिएंसी आ जाती है। फार्मर ने उस तरीके से पहले इसको हैंडल किया, जिंक की स्प्रे कर ली, यूरिया की स्प्रे कर ली या कोई और, तो उसमें बिल्कुल सूखते जा रहे हैं वो प्लांट। आगे आने वाले सीजन में इसका क्या रिलेशन रहेगा, कैसे इसको मैनेज किया जाएगा?
तो जैसा कि आपने बताया कि इस विषाणु के द्वारा बौनापन तो एक प्रत्यक्ष रूप से हमको दिखता है, जो कि ज़मीन के ऊपर पौधे हैं उनमें दिखता है हमको, किसान को या किसी को, लेकिन ज़मीन के अंदर क्या हो रहा है, विषाणु का क्या प्रभाव है, हम देख नहीं पाते हैं।
जी।
इन पौधों को जब भी निकाल करके हम लोग देखें तो इनमें जड़ों का विकास बिल्कुल ख़त्म हो गया था, नहीं के बराबर हो गया था, जड़ों की लंबाई बहुत कम हो गई थी।
जी।
इसके चलते जब खुराक ज़मीन से जड़ों के माध्यम से पौधे नहीं ले पाते हैं तो पौधों की वृद्धि जो रुक जाती है।
जी।
दूसरा विषाणु का भी लक्षण होता है पौधों की ऊंचाई को घटाना। अब जैसा कि आपने कहा कि शुरू में कुछ सूक्ष्म पोषक तत्वों का छिड़काव करने से थोड़ा बहुत रिस्पांस मिला, तो ये लाजमी है क्योंकि जब जड़ों से पोषक तत्व नहीं आ रहे हैं और ऊपर से हम छिड़काव करते हैं तो पौधे को थोड़ा सा सूक्ष्म पोषक तत्व अगर मिलता है तो उसका रिस्पांस थोड़ा सा आएगा, लेकिन वो हाँ लेकिन वो परमानेंट सोल्यूशन इस चीज़ का बिल्कुल नहीं है।
जी। क्लोरोफिल बढ़ता है जी उसे। नहीं है।
आ, इसका जो सोल्यूशन का मुख्य कारण है वो सिर्फ यही है कि हम जो डब्ल्यू बी पी एच है उसको हम न आने दें। दूसरी बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब हम लोग खेतों में गए थे और किसानों के यहाँ से पौधे उखाड़ करके ले करके आए थे, कुछ किस्में ऐसी थीं जिनमें दाना बनने की स्थिति में था, दूधिया दाना हो गया था।
जी।
दाने से भी डी एन ए आर एन ए निकाल करके उसका भी परीक्षण हम लोगों ने किया, तो उसमें एक बात हमें ये देखने को मिली कि वायरस की उपस्थिति बीज के अंदर नहीं थी और यह वायरस जो है बीज जनित वायरस नहीं है, तो बीज के माध्यम से इसका ट्रांसमिशन नहीं होगा।
जी। नहीं है, ट्रांसमिट नहीं होगा सीड के थ्रू। जी।
आ, लेकिन फिर भी हमें ये सावधानी ज़रूर बरतनी है कि बीज का उत्पादन अगर हम किसी क्षेत्र में किसान कर रहे हैं, बीज उत्पादक किसान हैं और बहुत बड़े पैमाने पे अगर जो है इसका प्रकोप हुआ है तो वो फसल बीज के लिए उतनी उपयुक्त इस कारण से भी नहीं होगी कि उसमें दानों का विकास बहुत अच्छा नहीं होता, ग्रेन वेट अच्छा नहीं होगा, जर्मिनेशन में फ़र्क आएगा।
ग्रेन वेट अच्छे से नहीं होगा, जर्मिनेशन में ब्राउन होगा।
तो इसलिए ऐसे मैं तो राज्य सरकारों के माध्यम से भी यह अनुरोध करना चाहूँगा कि जब सर्टिफिकेशन के लिए जाते हैं, क्योंकि अब सर्टिफिकेशन का काम शुरू होगा, तो उसमें इस बात के ऊपर ध्यान रखें क्या बहुत ज़्यादा प्रकोप तो नहीं हुआ।
जी।
अगर बहुत ज़्यादा प्रकोप हुआ है तो ऐसे जो खेत हैं उनको हम बीज उत्पादन की श्रेणी में शामिल न करें, वो बेशक मंडी में जा कर के उसको बेच दिया जाए।
जी। जी
तो बीज जनित न होने के कारण इतना चिंता की बात नहीं है। दूसरा एक कारण जो आमतौर पे हमने किसानों से बातचीत करके पता चला कि जो रोपाई धान की जून के महीने में की गई थी, अर्ली रोपाई की गई थी, उसमें इसका प्रकोप जो है ज़्यादा हुआ है।
जी।
कारण एक ये भी हो सकता है कि शायद जब हम पौधशाला में पौध तैयार कर रहे थे, नर्सरी में ये ब्राउन प्लांट हॉपर आया रहा होगा, लेकिन आमतौर पे नर्सरी में कोई इतना ध्यान इस चीज़ का नहीं देता है, और उस समय कुछ पौधों को इसने संक्रमित कर दिया और वही पौधे जब खेत में रोपाई हुई तो बाद में चल करके उनके अंदर बौनापन आया।
थोड़ा बहुत। जी जी। जी। जी।
शुरू में हम चूंकि नर्सरी में पौधों की बढ़वार इतनी ज़्यादा होती नहीं तो पता नहीं चलता कि उसमें संक्रमण हुआ है या नहीं हुआ है, तो वहाँ से आया होगा।
नहीं।
तो आगे से हमको ये भी ध्यान रखना है कि अगली बार जब हम पौध तैयार करें तो पौध में भी हम छिड़काव दवा का करें और इस बात का ध्यान रखें कि उसमें white back plant hopper W B P H न आए, ताकि इसके संक्रमण को हम रोक सकें।
जी। जी। बहुत सी वैरायटी सर ऐसी लंबे समय की भी है, छोटे समय की भी हैं, जिसके ऊपर फंगस पैथोजन का अटैक होता रहता है और फार्मर एडवांस में फंगीसाइड यूज़ करते हैं। इसका ट्रीटमेंट फंगस फंगीसाइड से तो बिल्कुल हो नहीं सकता, लेकिन हमारे जो किसान हैं उनको गाइड करने का इंफॉर्मेशन सोर्स है जो पेस्टिसाइड बेचने वाले हैं, तो उन्होंने काफ़ी फंगीसाइड नीचे भी डलवा दिया, ऊपर भी सर्वे करवा दिया। चलो इस बार जो भी हुआ निबड़ा, लेकिन आगे आने वाले सीजन में वो इसको कैसे लें?
नहीं, मैं तो ये बताना चाहूँगा, देखिए जहाँ तक मैंने बताया कि इसका मूल कारण एक विषाणु है और विषाणु को रोग ग्रसित पौधे से स्वस्थ पौधे में ले जाने का कारक जो है वो डब्ल्यू बी पी एच है।
जी।
तो फफूंदनाशी दवाएं तो वैसे ही इसमें कुछ काम नहीं करेंगी, उनका कोई इसमें रोल नहीं है।
जी।
फफूंदनाशी दवाओं का भी अंधाधुंध छिड़काव करना ठीक नहीं है फसल की सेहत के लिए। और हम जानते हैं कि बासमती चावल निर्यात होता है बड़े पैमाने पर, प्रतिवर्ष करीब तीस हज़ार करोड़ रुपए का, जी तीस हज़ार करोड़ रुपए के आसपास जो है विदेशी मुद्रा का अर्जन होता है।
जी। इंडिया को काफ़ी रॉयल्टी मिलती है ऐसे ही। जी।
और पिछले कुछ वर्षों में, चार पाँच वर्षों में यूरोपियन यूनियन में, खासकर यूरोपियन मुल्क के जो देश हैं वहाँ पर बासमती चावल के निर्यात में हमारे इंडिया से कमी आई है। और उसका एक मुख्य कारण ये पाया गया है कि कुछ खेप जो चावल की यहाँ से गई थी उसके अंदर ट्राईसाइक्लाजोल जो फंजीसाइड है उसका रेजिड्यू पाया गया था।
ज़्यादा
इसी तरह से और भी बहुत सारी रासायनिक दवाएं हैं जिनके ऊपर प्रतिबंध लगा हुआ है, तो हम उसका प्रकोप प्रयोग जो है कम से कम करें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि अगर बाज़ार में चावल बिकेगा नहीं तो उसको हमको रेट अच्छा नहीं मिलेगा, तो उसका कुल नुकसान फिर किसान के ऊपर होगा।
जी।
दवा का सही मात्रा में, सही तरीके से, सही समय पर और उपयोग अगर हम करते हैं तो अवशेष रहने की संभावना नहीं रहती।
जी
किसी भी दवा का प्रयोग अगर फसल पकने के तीस एक दिन पहले हम कर लेते हैं, करीब पच्चीस तीस दिन लगता है जब पौधा पूरी तरह से सक्रिय होता है, पच्चीस तीस दिन के अंदर जो है दवा वो पूरी तरह से विघटित हो जाती है, उसका प्रभाव समाप्त हो जाता है, तो फिर रेजिड्यू नहीं मिलता है।
जी जैसे कोरोना वायरस आया था, उसी तरीके से लंपी स्किन डिसीज आई, वो भी मच्छर के द्वारा ट्रांसमिट की गई, हवा में उसका ट्रांजेक्शन हुआ।
जी
ये अब फसल में भी आ चुका है, जो ये आप बोल रहे हैं कि बी पी एच के थ्रू ये ट्रांसमिट हो रहा है, तो इसका भी दौर आके चला गया। क्या आगे आने वाले समय में इसका प्रकोप ज़्यादा होने का चांस है या कम होने का चांस है? क्या सिस्टम रहेगा आगे? इसकी पराली को कैसे मैनेज किया जाए?
हाँ हाँ बिल्कुल, आप जो बात कह रहे हैं, मैं ये कहना चाहूँगा कि जो मूल कारण है उसको हमें नियंत्रित करना होगा, और वो कारण मैंने बताया डब्ल्यू बी पी एच है, यही फैलाता है।
जी। ओके,
ऐसे यह वायरस पराली वराली से जो है दूसरे खेत में वायरस अपने आप नहीं जाएगा।
नहीं जाता। गुड।
मुख्य कारण इसका डब्ल्यू बी पी एच है। डब्ल्यू बी पी एच को नियंत्रण हमें करना पड़ेगा।
जी
नर्सरी में भी, रोपाई के बाद भी, खेत में भी, जब भी कभी प्रकोप दिखता है डब्ल्यू बी पी एच का तो तुरंत उसको हम नियंत्रित करें।
ਜੀ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵੋ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋੜੀਂਦੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲ ਗਈ ਹੋਵੇਗੀ। ਤੁਹਾਡੇ ਬੇਲੋੜੇ ਖਰਚ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਹੈਗਾ। ਸਮੇਂ-ਸਮੇਂ ਤੁਸੀਂ ਚੈਨਲ ਦੇ ਨਾਲ ਬਣੇ ਰਹੋ। ਲੇਟੈਸਟ ਅਪਡੇਟ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਹੋਰ ਫਸਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀਆਂ ਰਹਿਣੀਆਂ। ਫੇਸਬੁੱਕ, ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ, YouTube ਦੀ ਬਣੇ ਰਹੋ। Pusa I A R I the channel official YouTube ਤੁਸੀਂ ਲਗਾਤਾਰ ਕਲਿੱਕ ਕਰਕੇ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਇਸ ਟੌਪਿਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੇਟੈਸਟ ਅਪਡੇਟ ਕੰਟੀਨਿਊਸਲੀ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਅਪਡੇਟ ਆ ਰਹੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਤੁਹਾਡੇ ਹੁਣ ਵੀ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਸਰ ਫੀਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਏ ਹੋਏ ਆ ਇਹਦੀ ਲੇਟੈਸਟ ਅਪਡੇਟ ਲੈਣ ਦੇ ਲਈ, ਡਾਟਾ ਕਲੈਕਟ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ, ਤੇ ਉਹਦੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਕਬ ਤੱਕ ਡਿਸਪਲੇ ਹੋਏਗੀ ਜੀ?
जो हम लोग छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, तीन चार दिन अगस्त के महीने में गए थे, सैंपल लेकर के आए थे, उसका विश्लेषण प्रयोगशाला में हो गया। उसके आधार पर हमको ये पता चल गया कि वायरस का कारण क्या है।
जी।
अब कृषि मंत्रालय के द्वारा दोबारा एक समिति का गठन किया गया है और फिर उन क्षेत्रों का जहां पर इसका प्रभाव ज़्यादा मिला है वहां पे जा कर के देखेंगे समिति के सदस्य की कितना नुकसान हुआ है।
जी एक देखा गया है sir, June trans early June transplanting में इसका प्रभाव देखा गया हैवी सॉइल में। लाइट सॉइल में लेट ट्रांसप्लांटिंग होती है जुलाई में, या बासमती है या कोई और अन्य वैरायटी है, उसमें कम देखा गया है।
तो अब ये सारे विषय जो है ये शोध का विषय है, क्योंकि अभी इसके ऊपर बहुत सही तरीके से कुछ कह पाना, ये ऑब्जर्वेशन है, सही ऑब्जर्वेशन है।
जी जी
और आमतौर पे भी हम सुझाव देते हैं कि धान की रोपाई अगर हम थोड़ा सा देर से करें, पच्चीस जून से लेकर के और उसके बाद जो है बीस जुलाई तक करें, तो उस समय बरसात भी आ जाती है, मौसम अच्छा हो जाता है, पानी भी कम लगता है, हर दृष्टिकोण से अच्छा होता है, ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है।
जी। ह्यूमिडिटी बढ़ जाता है।
तो कहीं न कहीं वातावरण में हो रहे परिवर्तन आ, के कारण आ, और जो टेम्परेचर उस समय शुरू में ज़्यादा था, जून के महीने में इस बार काफ़ी टेम्परेचर था और उसकी वजह से हुआ है या किस कारण से हुआ ये तो कह पाना मुश्किल है, क्योंकि इसके पास इसके लिए हमारे पास कोई प्रत्यक्ष प्रमाण नहीं मिला है।
जी। जी।
लेकिन इस बात का सबूत ज़रूर मिला है कि यह वायरस कौन सा है और वायरस को फैलाने का कारक क्या है, किसकी वजह से वायरस फैलता है और उसका नियंत्रण हम कैसे कर सकते हैं।
जी ਜੀ। ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵੋ, ਲਗਾਤਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਸੋਇਲ ਟੈਸਟਿੰਗ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੀ ਸੋਇਲ ਟੈਸਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਈ ਹੋਈ ਖੁਰਾਕ ਨੂੰ ਹੀ ਪਲਾਂਟ ਨੇ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੀ ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ। ਉਸ ਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀਡੀਓ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਅਪਲੋਡ ਕੀਤੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀਆਂ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀਡੀਓ ਮਿਲਦੀਆਂ ਰਹਿਣਗੀਆਂ। ਬਣੇ ਰਹੋ ਚੈਨਲ ਦੇ ਨਾਲ। ਸਰ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।